कासिल क्लाइंबिंग सेंटर के अलावा वो उसके साथ जिम और जॉगिंग के लिए पार्क भी जाने लगा था। यूनिवर्सिटी दोस्तों के साथ आउटिंग का प्लान बनता तो राहिम उसे भी ज़बरदस्ती साथ लिए फिरता। क्या करूँ, मजबूरी है। टिक टिक टिक। वो अपने दोनों हाथ जोड़कर और फिर एकदम से फैलाकर हटाते हुए धमाके की निशानदेही करता। एक बच्चा हमारे साथ है, सब मोहतात होकर रहना, राहिम अपने दोस्तों में ऐलान करता। उसे उस लफ्ज़ बच्चे से बड़ी चिढ़ थी। तुम पता नहीं कैसे इसके साथ एक घर में रह रहे हो। राहिम के दोस्तों को उससे हमदर्दी होती। ये तो आधा पागल है, पूरा पागल है। उसने किताब से नज़रें हटाकर तौसीक की। राहिम के दोस्त कहका लगाकर हंसे। जब इंसान पर इस तरह की मुसीबतें नाजिल हों, उसने फ़ारिस की तरफ इशारा किया, तो वो पूरा ही पागल हो जाता है। फ़ारिस सुनी अनसुनी किए रुख मोड़ कर किताब ही पढ़ता रहा। अगले दिन वो स्कूल से वापस आया तो राहिम के ही जाने की तैयारी कर रहा था। कुछ पाकिस्तानी आर्टिस्ट का एग्जीबिशन है, चलोगे मेरे साथ? फ़ारिस बैग रख कर किचन में चला गया। तुमसे पूछ क्यों रहा हूँ मैं? याद आने पर अपनी पेशानी पर हाथ मारा कि वो इजाज़त तो हरगिज़ नहीं लेता था। मैं आज शाम एग्जीबिशन देखने जा रहा हूँ, तुम भी साथ चलोगे? अकेला नहीं छोड़ सकता। शाम में वो उसके साथ चला गया। आर्ट गैलरी में कुछ पाकिस्तानी आर्टिस्टों के फ़नपारों को देखता वो कुछ लापरवाही से टहलता रहा। कुदरती मनाजिर की खूबसूरत पेंटिंग्स को देखते उसकी सिग्नेचर पर नज़र पड़ी और वो अपनी जगह रुक गया। धड़कन तेज़ हो गई। जेबों में हाथ डाले उसने घूम कर चारों तरफ देखा और तभी उसकी नज़र जमीला दाऊद पर पड़ी और वो जहाँ कहाँ तहाँ खड़ा रह गया। वो चंद कदमों के फासले पर थी, किसी से बात कर रही थी। उनकी नज़र अचानक उस पर पड़ी। फ़ारिस ने गहरी सांस लेकर रुख मोड़ लिया, जैसे उसने उन्हें नहीं देखा। उजलत में कदम उठाता राहदारी से गुजरकर बाहर निकल गया। रफ्तार बढ़ा ली। वो जल्द अज जल्द यहाँ से चले जाना चाहता था और फिर वो रुक गया। मज़ीद आगे बढ़ना जैसे दुश्वार हो गया था। जमीला दाऊद ने उसे आवाज़ देकर रोका था और उसे रुकना पड़ गया। उन्होंने आगे बढ़कर उसे खुद से लगा लिया। वो रो रही थी। फिर उसका चेहरा अपने हाथों में लिया था। उसके हाथ अपने लबों से लगा लिए थे। उनकी मोहब्बत, उनकी तड़प, उनका इसरार देखकर उसके दिल को कुछ हुआ। बावजूद कोशिश के भी हाथ नहीं छुड़ा सका, फासला नहीं बढ़ा सका, उन्हें छोड़कर वहाँ से जा नहीं सका। वो कमज़ोर पड़ गया था, बेबस हो गया था। वो उसका हाथ थामे उसे अपने साथ करीबी रेस्तरां में ले आई थी। वो उससे हाल अहवाल और खैरियत पूछ रही थी और वो चुप बैठा था। उसकी आंखों से इज़्तिराब और अंदाज से घबराहट वाज़ेह थी। जमीला दाऊद को एकदम से बहुत अजनबियत का एहसास हुआ। उनका दिल गम से भर गया। उनका फ़ारिस खुलकर कोई बात नहीं कर रहा था। उसे वहाँ से उठने की भी जल्दी थी। उसे उनके बारे में जानने में भी कोई दिलचस्पी नहीं थी। उनका नहीं ख्याल था वो वहाँ उनकी नुमाइश देखने आया था। उन्हें लगा वो रास्ता भटक गया था। उन्हें ये भी लगा वो उनके साथ बैठना नहीं चाहता था। ये पाँच मिनट काफ़ी थे जो उसने उन्हें दे दिए थे। वो बस अब जल्द अज जल्द उठ जाना चाहता था और वो उठ गया। वो बाहर निकलकर सड़क क्रॉस करता किसी हजूम में गुम हो जाना चाहता था और वो हो गया था। उसे जाता देखते उन्होंने कितने ही आंसू अपने अंदर उतार लिए थे।
शाम में राहिम घर पहुँचा तो फारिस सो चुका था। सुबह उठकर बात करना चाही तो वो नज़रअंदाज करता स्कूल चला गया। घर वापस आया तो जमीला दाऊद सामने खड़ी थी। आपको यहाँ नहीं आना चाहिए था। उसके लब हिले, नज़रें झुकी हुई थी। उसके अंदाज और लहजे में खौफ नहीं था, मगर वो मोहतात होकर बात कर रहा था। वो नहीं चाहता था जमीला दाऊद उसकी वजह से किसी परेशानी का शिकार हो या आज़म शिराज़ी उन पर कोई दबाव डालें। तुम्हारा क्या ख्याल है, मेरी तुमसे मुलाकात होगी और और तुम्हारे दादा को इसका इल्म नहीं होगा? उन्होंने नरमी से पूछा था। वो मेरे दादा नहीं है। उसका सर हनूज झुका हुआ था। जमीला को दुख हुआ, वो उसके पास आ गई। मेरी तरफ देखो फारिस, आप मुझे परेशान कर रही हैं। उसकी आवाज़ एकदम से कमज़ोर पड़ी। उन्हें लगा वो अभी रो देगा। प्लीज़ आप जाएं यहाँ से। उसने बाजू छुड़ा लिया, कदम पीछे हटा लिए। आप अपने घर जाएं, अपने बेटे के पास जाएं। मेरा एक बेटा तो यहाँ भी है। फारिस ने चेहरे का रुख मोड़ते अपनी आस्तीन से आंसू साफ किए। मैं किसी का बेटा नहीं हूँ, मेरा आपसे कोई रिश्ता नहीं। पीछे होकर वो मेज़ पर हाथ जमाए खड़ा हो गया। अभी तक नाराज़ हो? मैं किसी से नाराज़ नहीं हूँ। खुश्क लबों को तर करते नज़रें फर्श पर गाड़ दी। आज़म शिराज़ी को पता चलेगा तो वो। उन्हें एकदम से सदमा हुआ। वो उनसे खौफजदा नहीं था, वो बस उनकी सज़ाओं से बचना चाह रहा था। जमीला दाऊद को अपना दिल कटता महसूस हुआ। आज़म शिराज़ी को अंदाज़ा ही नहीं था वो उस बच्चे के साथ क्या कर चुके थे। उन्होंने उसे कंधों से थाम लिया। पहले सर झुका कर देखती थी, आज सर उठाकर देखना पड़ रहा था। उनका फारिस कितना बड़ा हो गया था। उसके गाल को छुआ, बालों में हाथ फेरा। एक बार मेरी तरफ देखो। उसकी भीगी हुई हेजल आंखें उनके चेहरे पर ठहर गईं। कितना दर्द था उन आंखों में, कितनी तड़प, कितना हज़न और बेबसी थी। वो लब काट कर रह गया। माएँ अपने बच्चों को नहीं छोड़ती, वो डर जाएं तो अल्लाह रास्ता निकाल ही देता है। वो लब भींचे चुप रहा, यूं जैसे खुद पर जब्त किया हो। आओ। उन्होंने बाजू फैलाया तो वो उनके गले से लग गया। वो उन्हें बता नहीं पाया इस तमाम अरसे में वो इन्हें कितना याद करता रहा है और उसे उनकी कितनी ज़रूरत रही है। वो कितना परेशान हुआ है। उसने लब सिए रखे। उसे अब उनके सामने कमज़ोर नहीं पड़ना था, उन पर इन्हिसार नहीं करना था, उनका आदी नहीं होना था। वो अकेला था, उसे अकेला ही रहना चाहिए। वो सोच रहा था, वो तय कर रहा था, मगर जमीला दाऊद ने उसे ऐसा करने नहीं दिया था। वो दो हफ्तों तक लंदन में रही और इस दौरान रोज़ ही उससे मिलने आती रही। चंद एक बार उन्होंने बाहर खाना भी खाया। वो उसे शॉपिंग पर भी साथ लेकर गई, कुछ सियाहती मकामात की सैर भी कराई। वो खामोश और कुछ हद तक अपने खोल में बंद था। उस उनसे खुलकर कोई बात नहीं कर रहा था, सिर्फ साथ दे रहा था। वो अमेरिका वापस चली गई, मगर उसके साथ मुसलसल राब्ते में रही। रोज़ फ़ोन करती थी, हाल अहवाल पूछती, पढ़ाई का जिक्र करती, उसकी पसंद नापसंद को ज़ेर बहस लाती। आहिस्ता आहिस्ता वो उसे अपने एतमाद में लेने में कामयाब हो गई। जो फासला उनके दरमियान आ गया था वो फासला ख़त्म हो गया। वो पहले की ही तरह उनसे अपनी हर बात शेयर करने लगा। ज़्यादातर हवाला रोज़मर्रा के मामूलात का होता था या फिर राहिम की शिकायतें। वो बहुत अच्छा लड़का है, राहिम उन्हें नहीं पसंद।
राहिम उन्हें पसंद था। बहुत ज़िम्मेदार, मैच्योर और कॉन्फिडेंट। उसकी तारीफ़ सुनते उसने राहिम को देखा जो जेम्स को किसी वीडियो गेम में हरा कर यूँ खुश हो रहा था जैसे उसने कोई अजीम कारनामा सर अंजाम दिया हो। मैच्योर और ज़िम्मेदार, उसे इख्तलाफ हुआ मगर इजहार नहीं किया। राहिम तुम्हारे दादा के पास इंटरव्यू के लिए तब आया था जब सत्रह साल का था। बहुत ज़हीन और समझदार है, उन्होंने फ़ौरन से चुन लिया। उसने खामोशी से सुना। शाम में हैदर मिलने आया तो उसने खाने की मेज़ पर दानिस्ता ये ज़िक्र छेड़ दिया। भला सत्रह बरस की उम्र के लड़के से एक बिजनेस टाइकून कैसे इंटरव्यू ले सकता है और किस बुनियाद पर ले सकता है? राहिम को अच्छी खासी खांसी आ गई, हलक में कुछ फंस गया। पानी का गिलास चढ़ाने से भी कोई अफाका ना हुआ। हम इसे लाए थे यहाँ से पकड़कर, हैदर ने अपनी गर्दन के पीछे हाथ रखकर फारिस को बताया। राहिम ने चम्मच रखकर आंखों ही आंखों में हैदर को धमकियों से नवाजा तो वो मुस्कुराहट जब्त करते प्लेट पर झुक गया। फारिस वजदान को पहली बार अंदाज़ा हुआ, काम सिर्फ वो नहीं था जो राहिम बज़ाहिर करता था, काम कुछ और भी था जो वो दरे पर्दा आज़म शिराज़ी के लिए करता था, मगर उसने कभी भी तफसीलात में जाने की कोशिश नहीं की थी। वो आज़म शिराज़ी के किसी भी मामले में दिलचस्पी नहीं रखता था। और फिर जैसे ये एक मामूल बन गया, जमीला दाऊद हर तीसरे महीने लंदन का चक्कर ज़रूर लगाती थी। नबीला शिराज़ी की फैमिली वहीं आबाद थी। एक बहाना रिश्तेदारों से मुलाकात का था और दूसरा एग्जीबिशन का, मगर वो वहाँ सिर्फ और सिर्फ फारिस के लिए आती थी, वो जानता था। हैरत अंगेज़ तौर पर आज़म शिराज़ी ने मुदाखलत नहीं की थी, ना ही जमीला दाऊद को मना किया। वो चंद एक बार बगोनिया हाउस भी आ चुके थे, ताहम उसकी मुलाकात नहीं हो सकी थी। उसने स्कूल से वापसी पर गाड़ी दरवाजे पर देख ली थी और घर नहीं गया था। दूसरी बार घर में था और रकबी दरवाजे से बाहर निकल गया। तीसरी बार वो अपने कमरे में बंद रहा। वो क्यों आए थे, किस लिए आए थे, उसने राहिम से कभी नहीं पूछा। राहिम ने भी कभी जिक्र नहीं किया। ज़िंदगी अपने डगर पर रवां थी। उसने अपना तमाम तर फोकस पढ़ाई पर कर लिया था। वीकेंड पर राहिम आफाक ने उसे पूरे घर की सफाई में बुरी तरह थका डाला था। जो काम मेड के ज़िम्मे थे वो भी उसके सर डाल दिए। खुद वो बेसमेंट में घुसा हुआ था। फिर किचन कैबिनेट की सफाई के बाद ऊपरी मंजिल का रुख किया और वहाँ से फारिग होने के बाद अब वो लॉन में मौजूद थे। पौधों की कांट छांट हो रही थी। फूलों के जिक्र पर तफसीलात से आगाह करता राहिम अपनी फितरत से मजबूर किसी और तरफ चल निकला। इंतहाई संजीदगी से बगोनिया फूल के उस घर के साथ जुड़ी हुई रुदाद सुनाई तो फारिस अचंभे से उसे देख कर रह गया। तुमने इस वजह से घर का नाम बगोनिया रखा कि बगोनिया फूल मुरझा जाते हैं? तस्दीक के लिए दोबारा पूछा। हाँ बिल्कुल। तुम्हारी सोच के मुताबिक तो कब्रिस्तान का नाम जिंदगिस्तान होना चाहिए। राहिम ने गर्दन मोड़ कर उसे देखा, हैरान और मुतासिर होकर। वाह, ये नाम तो मेरे जहन में आया ही नहीं। यकीन नहीं आता तुम आईटी के स्टूडेंट हो, उसने तासुब से सर हिलाया।
क्यों यकीन नहीं आता? उसके लिए दिमाग नहीं चाहिए। कटर से गैर ज़रूरी शाख काटते राहिम ने समझे बिना अपना सर हिलाया जैसे कह ठीक रहे हो, बिल्कुल दिमाग चाहिए। मगर जब बात समझ में आई तो हरकत थम गई, पारा चढ़ गया। मैं पौधे क्यों काट रहा हूँ? मुझे तो तुम्हारा सर काटना चाहिए। कटर उठाकर उसके पीछे भागा था और उस दिन मिसेस ग्रांट ने पहली बार फारिस को हंसते देखा। वो बाहर लॉन में ही अखबार और चाय का कप हाथ में लिए बैठी थी, मुस्कुराते हुए उन्हें देखती रही। तुम तो हंसते भी हो। राहिम अपना गुस्सा भूल गया। उसकी हंसी थम गई यूं जैसे गलती होगी और वो उसी वक्त संजीदा सा अंदर चला गया। राहिम ने गहरी सांस लेकर उसे देखा, फिर मिसेस ग्रांट को दूर से हाथ हिलाया तो वो नखूत से मुंह मोड़ गई। आजकल उनकी फिर से नाराज़गी चल रही थी। उसकी ज़िंदगी के स्याह तारीक अबवाब में से एक बाब अलीज़े शिराज़ी का था। वो आज़म शिराज़ी की बहन की पोती थी। शिराज़ी ख़ानदान की एक लाडली सर फिरी सी औलाद जिसे अपनी हर एक शय पर बहुत नाज था। वो फ़ख्र और कुछ गुरूर से गर्दन अकड़ा कर चलती थी। बज़ाहिर किसी को घास ना डालने का रवैया रखते हुए भी उसकी नज़र हर किसी पर होती। अलीज़े शिराज़ी के साथ उसकी पहली मुलाकात बगोनिया हाउस में तब हुई थी जब एक दिन अचानक ही वो राहिम से मिलने आ गई थी। ये पहली मुलाकात थी और ऐसी कोई खुशगवार नहीं थी कि वो उसे जहन के गोशों में कहीं संभाल कर रखता। अलबत्ता राहिम के साथ उसकी अच्छी अलेक सलेक थी, बहुत हंस कर और फ्रेंडली होकर बात कर रही थी। गॉड, मैं वो वक्त भूल नहीं सकती। तुम्हें याद है मेरे कॉलेज की लड़कियां तुम्हारी बहुत बड़ी फ़ैन थी? मैं बुरा वक्त याद नहीं रखता मिस। उसे मशरूब का गिलास पेश करते खुद वो सोफे पर बैठ गया। वो हंस दी कि ये कैसे आना हुआ? उसका लहजा बज़ाहिर खुशगवार मगर अंदाज मोहतात था। मैं तो बस ये देखने आई थी कि तुम अभी भी यहीं हो या पाकिस्तान जा चुके हो। ग्लास लबों से लगाकर घूंट भरा, गर्दन मोड़कर फारिस को देखा। वो किचन से नज़र आ रहा था। राहिम की निगाहों ने उसका ताकुब किया। मैं यकीन नहीं कर सकता, वो मुस्कुराया। मुझे आमिर ने मैसेज किया था फ़ोटोग्राफी के लिए, शायद तुम्हें मेरी हेल्प चाहिए। आपसे हेल्प चाहिए होती तो मैं यकीनन आपसे ही राब्ता करता। गहरी मुस्कुराहट के साथ जिता दिया। वो खफीफ सा होकर मुस्कुराई। मुझे पता है तुम ऐसा कभी ना करते, इसलिए मैंने सोचा खुद ही हेल्प कर दूं। वैसे भी मैं आजकल फ्री हूँ, ऑफ़र पर डील होगी, कुछ दिनों के लिए खसारे में नहीं जाओगे। अपनी थोड़ी पर हाथ फेरते हुए राहिम ने लम्हे भर के लिए कुछ सोचा। ठीक है, वैसे आज तो वक्त नहीं मेरे पास, अगर आप कल आ जाए तो। ज़रूर। उसकी गर्दन एक बार फिर किचन की तरफ घूम गई। ये कौन है? उसने राहिम से पूछा। पहले कभी देखा नहीं इसे। मेरा छोटा भाई है, टांग पर टांग जमा कर तारुफ करवाया। तुम्हारा छोटा भाई? अलीज़े की आंखें तहैर से फैली। शक्ल तो कहीं से नहीं मिलती। ज़रूरी तो नहीं कि बहन भाइयों की शक्लें भी मिलें, संजीदगी से जवाब दिया। एक भाई माँ पर चला जाता है, एक भाई बाप पर। ओह आई सी, उसने समझकर सर हिलाया। जाने से पहले उसने फारिस से भी मुखातिब होने की कोशिश की। वो हीरी के वो हैरी के पंजरे में खाना डाल रहा था, उसे मुकम्मल नज़रअंदाज कर दिया। वो चौके पर सर झटक कर चली गई। अगले दिन वो अपने किसी दोस्त के साथ दोबारा आई। बेसमेंट में रखे हाउस मॉडल्स की।
उसने मुख्तलिफ़ ज़ाविये से तस्वीरें खींची। साथ ही वो राहिम को दिखाती जा रही थी। कई कई तस्वीरें लेने के बाद जाकर कोई एक फ़ाइनल करती। लाइटिंग, बैकग्राउंड, टेक्सचर, घर के अंदर के जाविये को खूबसूरती से कैप्चर करते हुए। कमाल, वो उसकी मेहनत को सराहे बिना ना रह सकी। ये वाला मुझे दे सकते हो? उसने कोने में रखे सफ़ेद रंग के विक्टोरियन घर की जानिब इशारा किया। ऑर्डर पर तैयार किया है, उसने कहा। फारिग होकर वो ऊपर आई। कॉफ़ी पीते हुए उसने राहिम को अपना एल्बम दिखाया। उसका एल्बम काफ़ी ज़ख़ीम था। उसमें उसने ख़ास तौर पर वो तस्वीरें लगा रखी थी जो उसके दिल के बहुत करीब थी या जिनके साथ कोई ना कोई याद या वाक़या जुड़ा रह गया था। वो दुनिया के बेशतर ममालिक घूमी हुई थी और उसने कुदरती सहर अंगेज़ तस्वीर महफूज कर रखी थी। राहिम सफ़े पलटता जा रहा था। फारिस बराबर में ही बैठा था। पैर छलाती अलीज़े की तमाम तवज्जो उस पर थी। उसकी आंखों का रंग, उसकी पेशानी पर बिखरे बालों का खम, संजीदा और सपाट चेहरा। उसका दिल फारिस वजदान को अपने कैमरे की आंख में महफूज करने को चाहा। सामने ही सफ़े पर कुछ तस्वीरें थी। राहिम देखते ही रुक गया। I remember this girl. उसने दो पोनियों वाली बच्ची पर उंगली रखी। ये बाग में अपने दोस्तों के साथ परियां ढूंढ रही थी। एल्बम देखते हुए राहिम को याद आया तो वो हंस कर बताने लगा। मुझे वहाँ देखकर कहने लगी, आप यहाँ से जाएं, आपको देखकर परियां डर जाएंगी। अलीज़े को भी जैसे कोई भूला बसरा मंजर याद आ गया था। शेराज़ी मेंशन में गुजरा गया गुजारा गया वक्त और वो शरारती बच्चे उसे गिरता देखकर कितना हंसे थे। मुंह के जाविये बिगाड़ते उसने सर झटका। मैंने ये पिक सिर्फ इसलिए संभाल कर रखी है क्योंकि व्यू ज़्यादा प्यारा आया है। एल्बम में जन्नत की तस्वीर पर नज़र डाल कर हटा था। फारिस वजदान कुर्सी की पुश्त से कमर टिकाता सीधा हो बैठा। वो खामोश था। वो उनकी गुफ्तगू में किसी तौर हिस्सा नहीं ले रहा था। तुम्हारा भाई कितना अजीब है, कोई बात ही नहीं करता। जाने से पहले उसने राहिम से कहा। वो क्यों किसी से बात करे? उसने उल्टा सवाल किया। तुमने उसे बताया नहीं मैं कौन हूँ या किस फैमिली से मेरा ताल्लुक है? राहिम ने जेब से हाथ निकालते हुए भनुए उचकाकर उसे देखा। ये बताने से क्या होगा? आई I mean mean, उसे भी कुछ रिस्पेक्ट शो करनी चाहिए। राहिम की भनुएं बेख्तियार सुकड़ी थी। बिलवास्ता तौर पर वो ये कहना चाह रही थी उसे उसके आगे पीछे फिरना चाहिए, उससे बात करनी चाहिए, उसे सर आंखों पर बिठाना चाहिए। आखिर वो इतने अमीर ख़ानदान की लड़की, ऐसे कैसे उसे नज़रअंदाज किया जा सकता है? मिस अलीज़े, वो मसनूई मुस्कुराहट के साथ आगे को झुका। शायद आप भूल रही हैं कि मैं आपका गार्ड था, मेरा भाई नहीं। वो भी मुस्कुराई। जानती हूँ। वो बैग कंधे पर डालती चली गई। उसकी आंखों के तासुर ने राहिम को अजीब मखमसे में डाला था। बहुत चालाक लड़की है ये, इससे बचकर रहना। अंदर जाकर उसने फारिस से कहा, पहले तुम तो बचकर दिखा दो। दो बदो जवाब देने पर राहिम रुक कर मुड़ा। क्या कहा? जब उसका दिल करता है आ जाती है। वो हंस दिया। काम से आती है। चंद दिन छोड़कर वो दोबारा आई और उसके बाद भी फिर उसने मामूल बना लिया। फोटोग्राफी का काम ख़त्म हो गया मगर उसने आना बंद नहीं किया। तुम उसे मना नहीं कर सकते? कैसे? किसे? राहिम ने सर उठाकर उसे देखा।
अलीज़े शिराज़ी को। उस दिन वो गुस्से में था गालबन वो राहिम की गैर मौजूदगी में आई थी। क्या हुआ? पहले उसने तुम्हारा पूछा। मैंने बता दिया तुम घर पर नहीं हो। मैं लॉन में घास काट रहा था। Okay. She tried to take my pictures. And then Rahim अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। उसके लिए ये कोई बड़ी बात नहीं थी। हमारी लड़ाई होगी। व्हाट? राहिम का मुंह खुला। उसने मेरी इजाज़त के बगैर मेरी तस्वीरें ली। मैंने उससे कैमरा मांगा डिलीट करने के लिए। उसने नहीं दिया। वो मुझे जिच कर रही थी। पता नहीं क्या फ़नी था, हंस भी रही। वो बोल रहा था तो अभी भी उसकी आंखों से, लहजे से, तासुरात से गुस्सा झलक रहा था। और फिर? फिर मैंने उसका कैमरा तोड़ दिया। राहिम ने बेख्तियार हाथ उठाकर अपना सर पकड़ा। सिर्फ इसलिए कि उसने तस्वीरें ली, तुमने तुमने उसका कैमरा तोड़ दिया। उसे इजाज़त किसने दी वो मेरी इजाज़त के बगैर मेरी तस्वीरें ले? वो भी फट पड़ा। ओ गॉड फारिस, तुम जानते भी उसके कैमरे की कितनी कीमत होगी? राहिम के होश उड़े हुए थे। कैमरा कीमती है तो क्या उसको इजाज़त है वो बगैर पूछे दूसरों की तस्वीरें ले? वो बेबसी से उसे देखकर रह गया। यार फारिस, वो यहाँ क्यों आती है? तुम उसे मना क्यों नहीं करते? उसे राहिम पर गुस्सा आया था। आज़म शिराज़ी के रिश्तेदार है, अच्छी तरह से जानती है ये घर उनका है, सो मुझे मुनासिब नहीं लगता कि मैं इस तरह से उसे मना करूं। फारिस की मुट्ठियां सख्ती से भिंज गई। सो what, घर उनका है तो उसे पास मिल गया है आने जाने का। देख नहीं रही यहाँ हम रहते हैं और तुमने तो कहा था किराया देते हो। राहिम कुछ हैरत से उसे देख रहा था। उसे एहसास हुआ पहली बार ही वो उस तरह खुलकर बहस कर रहा था, जवाब पर जवाब दे रहा था, एतराज़ उठा रहा था। ओके फाइन, मैं बात करूँगा, नहीं आएगी यहाँ। किससे बात करोगे? हैदर से ऑफ कोर्स। फारिस वजदान का पारा एक बार फिर चढ़ा था। हैदर से पूछे बगैर तुमसे कोई काम नहीं होता? सर में हाथ फेरता वो बड़ी मासूमियत से सोफे पर बैठ गया। गर्दन नफ़ी में हिला दी कि नहीं, बिल्कुल नहीं होता। फारिस बुड़बुड़ाता हुआ ऊपर चला गया। जाने राहिम ने किसी से बात की या फिर अलीज़े शिराज़ी को उसके रवैये का गुस्सा था कि वो अगले दो हफ्तों तक नहीं आई। तीसरे हफ्ते वो दोपहर में एक बार फिर दरवाजे पर खड़ी थी और उस पर नज़र पड़ते ही फारिस का गुस्सा फिर से उठ कर आया था। ताहम वो हैंडल पर गिरफ्त जमाए तहम्मुल से खड़ा रहा। उसके हाथों में फूलों का बुके था, चॉकलेट का डब्बा भी। बाहर हल्की हल्की सी बूंदा बांदी हो रही थी। राहिम घर पर है? नहीं, कहकर दरवाज़ा बंद करना चाहा। अलीज़े शिराज़ी को एकदम से हतक का एहसास हुआ था, मगर जब्त करते ज़बरदस्ती मुस्कुराई। मुझे उसने बुलाया है, कहकर जिताया कि वो उसे इस तरह यहाँ से जाने नहीं दे सकता। फारिस ने लब भींच कर गहरी सांस ली, फिर दरवाज़ा खोलकर उसे आने दिया। मेड किचन में खाना बना रही थी, वो सामने ही सोफे पर बैठ गई। उसने पर्स भी रख दिया, बुके भी। कब तक आ जाएगा? उसने टाइम दिया है तो बताया भी होगा। डाइनिंग टेबल पर प्लेटें रखते उसने सर्द लहजे में पूछा। वो बगौर उसे देखती चुप रही, फिर उठकर उसके पास आई।
मैं जानती हूँ तुम मुझसे सख्त नाराज़ हो। मैंने उस दिन मैं राहिम को फ़ोन करता हूँ। उसे बात मुकम्मल करने का मौका दिए बगैर वो सीढ़ियाँ चढ़ता ऊपर चला गया। अलीज़े का चेहरा गुस्से से सुर्ख पड़ा। गरूर किस बात का था इस लड़के को? उसका रवैया इस तरह से नज़रअंदाज करना उसे सख्त नागवार गुजर रहा था। मेड खाने का इंतज़ाम मुकम्मल करने के बाद चली गई तो कलाई मोड़ कर वक्त देखते उसने एक बार फिर सर उठाकर फारिस को देखा। वो फ्रीज़र खोले खड़ा था। तुम लंदन बिजनेस स्कूल में पढ़ रहे हो? सामने मेज़ पर कुछ पम्फलेट्स और उसकी किताबें रखी थी। स्टूडेंट आईडी भी। उसके आने से कबल वो यहीं बैठकर अपना काम कर रहा था। ग्लास में पानी डालते उसकी हरकत थमी। सुनी अनसुनी किए वो कैबिनेट खोलकर कुछ तलाश करता, खुद को मसरूफ़ ज़ाहिर करता रहा। अमूमन राहिम अब तक आ जाता था, जाने क्यों ताखीर हो रही थी। फ़ोन भी नहीं उठा रहा था। उसने कुछ मैसेज किए थे तो उनका जवाब भी अभी तक नहीं आया था। वो काउंटर टेबल के उस पार खड़ी खुद से मुखातिब हो रही थी। अपने ख़ानदान और अपने बाप के कारोबार का हवाला देती उस पर जैसे अपनी धाक बिठाने की कोशिश कर रही थी। वो उसके जानिब पुश्त किए किचन में सलाद काट रहा था। आज़म शिराज़ी की तरह उसे भी अपनी हैसियत पर बहुत नाज था, फ़ख्र था, गुरूर था। अलीज़े को खुशफहमी थी ऐसी बातें करके वो उसकी तवज्जो हासिल करने में कामयाब हो जाएगी। इसी दौरान मैसेज मौसूल हुआ तो उसने मोबाइल उठाकर देखा। अलीज़े आई है? क्यों, किस लिए? राहिम का हैरत भरा जवाब आया था। वो अपनी जगह लम्हे भर के लिए रुका, फिर मैसेज लिखा, कह रही है तुमने बुलाया है। मैंने नहीं बुलाया। राहिम का जवाब पढ़ते ही उसके लब सख्ती से भिंच गए थे। उसने मोबाइल रख दिया, छुरी भी। मेरे ख्याल से अब आपको चले जाना चाहिए। मुड़कर मुड़कर कहा। लहजा खुरदरा था, आंखों में सख्ती उतरी हुई थी। और अगर मैं ना जाना चाहूँ तो? लहजे में नरमी और आंखों में मोहब्बत समो कर पूछा। फिर मुझे आपको इस घर से निकालना पड़ेगा। वो हंस पड़ी। मेरे अपने घर से? फारिस जब्त किए किचन से बाहर आ गया। वो उसके सामने आन खड़ी हुई। उस दिन तुमने मेरी इंसल्ट की, मेरा कैमरा भी तोड़ दिया। अगर तुमसे मोहब्बत ना करती तो बहुत बुरा बदला लेती। वो लम्हे भर के लिए सकते में आया था। उसने बात ही कुछ ऐसी कर दी थी। जाइए यहाँ से। उसने तहम्मुल से दरवाजे की तरफ इशारा कर दिया। तुम्हारा चेहरा हर वक्त मेरी आंखों में ठहरा रहता है। इतना चाहने लगी हूँ कि तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकती हूँ, मगर तुम हो के यह आपकी भूल है कि मैं इस ड्रामे को हकीकत समझ लूँगा। प्लीज़ आप जाइए यहाँ से। उसकी आवाज़ पहले से बुलंद और ज़्यादा पथरीली हुई थी। अलीज़े लम्हे भर के लिए थमी। ड्रामा? मेरी मोहब्बत का मजाक उड़ा रहे हो? आजमा कर देख लो, मैं तो तुम्हारे लिए अपने ख़ानदान से भी टक्कर ले सकती हूँ। मुझे तुम में और तुम्हारे ख़ानदान में कोई दिलचस्पी नहीं। वो अब आप से तुम पर आ गया था। उसका चेहरा सुर्ख हो चुका था। फारिस, उसने करीब आना चाहा। डोंट यू डियर। वो हाथ उठा कर उसे रोक दिया।
उसकी आंखों से नफ़रत के शरारे फूट रहे थे। अलीज़े को अपना आप झुलसता हुआ महसूस हो रहा था। बगोनिया हाउस में तुम राहिम की वजह से आती रही हो, उस तक महदूद रहो। I have nothing to do with you. गुस्से से कहकर जाने के लिए मुड़ा। अगर वो घर से नहीं निकल रही थी तो वो खुद ही जाने का तहैया कर चुका था। फारिस प्लीज़ मेरी बात तो सुनो। उसने आगे बढ़कर रास्ता रोकते उसका बाजू फिर शर्ट दबोची थी। फारिस वजदान का दिमाग घूम गया था। दूसरे ही पल वो अपना आप छुड़ाता उसे बाजू से पकड़कर खींचते हुए दरवाजे तक लाया और उसी सरत से दरवाज़ा खोलकर बाहर धकेल दिया। उसने कोई लिहाज मुरव्वत नहीं रखी थी। दोबारा यहाँ कभी मत आइएगा। दरवाज़ा उसके मुंह पर बंद कर दिया। अलीज़े उसकी इस हरकत पर सदमे से गंग खड़ी थी। वो खामोश और रिजर्व सा रहने वाला लड़का इस कदर इश्तियाल में आ गया था जैसे सब भस्म कर देगा। वो उसकी मोहब्बत का जवाब अपनी नफ़रत के तमाचे से दे गया था। अलीज़े शिराज़ी का चेहरा गुस्से और तौहीन से स्याह पड़ गया। वो एक ऊंचे बड़े ख़ानदान की लड़की उसका अपनी नज़रों में तमाशा बन गया था। फ़ारिस की ये जुर्रत, उसका वजूद शोलों की लपेट में आ गया। उसे गरूर किस बात का था आखिर? किस ज़ाम में था वो लड़का? उसने समझा क्या था उसे? घर जाके वो जले पैर की बिल्ली बनी अपने कमरे में घूमती रही। उसका गुस्सा किसी तौर कम नहीं हो रहा था, ना ही बेइज्जती के एहसास के तहत जलने वाली आग बुझने का नाम ले रही थी। उसके साथ ऐसा सलूक पहले किसी ने नहीं किया था, ना कभी कोई इसे नज़रअंदाज कर सका था, ना कोई बेइज्जत कर सका था। उसने खुद को फारिस वजदान के सामने झुका दिया, अपनी इज्जत मट्टी कर दी थी। किसी तौर अब ये गुस्सा कम नहीं हो रहा था। मैं तुमसे मैं तुमसे इस बेइज्जती का वो बदला लूँगी कि तुम सारी उम्र याद रखोगे। उसने इंतकाम की आग में जलते हुए फैसला किया था। अलीज़े कहाँ है? राहिम घर पहुंचा तो पहला सवाल यही किया। जा चुकी है? वो अपने कमरे में राइटिंग टेबल पर बैठा था, सर आगे को झुका हुआ था, नोटबुक पर कलम तेज़ी से हरकत कर रहा था। किस लिए आई थी? कुछ बताया उसने? उसने नफ़ी में सर हिला दिया। राहिम उसकी खामोशी से उलझन का शिकार होता कुछ देर तक वहाँ खड़ा रहा। उसे इल्म था वो अलीज़े शिराज़ी की आमद से कुछ ज़्यादा खुश नहीं होता था। वो पहले उसे मना भी कर चुका था। वो पिछले दो हफ्तों से नहीं आई थी, सो वो भी इस बात को तकरीबन भूल ही गया था। नीचे जाकर घर का जायज़ा लिया तो फूल डस्टबिन में गिरे हुए मिले। वो कुछ देर खड़ा रहा, फिर उसने अपनी पेशानी मसली दोबारा उसके कमरे में आ गया। क्या बात है, कोई मसला है क्या? नहीं। अलीज़े शिराज़ी उसके ख़ानदान की लड़की थी, रिश्ते में कज़न। वो इस वाक़े को किसी तौर भी उसके सामने जिक्र नहीं करना चाहता था। जो आग उसके अंदर जल रही थी उसे खुद तक ही महदूद रखना चाहता था। शिराज़ी ख़ानदान से उसकी नफ़रत अलीज़े शिराज़ी की उस हरकत के बाद मज़ीद बढ़ चुकी थी, मगर वो ख़ुद को ज़ब्त किए बेपरवाह सा नज़र आने की कोशिश कर रहा था। राहिम उसे देख रहा था, उसके तासुरात समझने की कोशिश कर रहा था। उसने अलीज़े को कॉल की तो उसका मोबाइल बंद मिला। जाने क्या बात थी, उसे कुछ ठीक नहीं लग रहा था। उस दिन के बाद से अलीज़े शिराज़ी दोबारा बगोनिया हाउस नहीं आई थी, ना ही उसने राहिम आफाक से राब्ता करने की कोशिश की थी।
अलीज़े एक माह की छुट्टियों पर अमेरिका चली गई थी। हालांकि नबीला शिराज़ी चाहती थी वो उनके साथ पाकिस्तान जाए, मगर उसने उनकी बात नहीं मानी। अपने बदले और इंतकाम के लिए उसका अमेरिका जाना ज़रूरी था। वो अच्छी तरह से जानती थी आज़म शिराज़ी और नबीला शिराज़ी के दरमियान उसके और हमाद के रिश्ते की बात चल रही है। मामला तकरीबन तय थे। दिसंबर तक बाकायदा मंगनी होनी थी। सब कुछ जानते बूझते हुए भी उसने अपनी बेइज्जती का बदला लेने के लिए एक रिस्क लेने का फ़ैसला कर लिया था। वो शुरू से ऐसी ही थी, न डर और बेबाक। जहाँ जज्बात और इज्जत की बात होती वहाँ किसी तौर वो समझौता नहीं करती थी। माफ़ करना तो जैसे उसने सीखा ही नहीं था। सज़ा या इंतकाम से आगे उसकी सोच और कहीं नहीं जाती थी। वो अमेरिका में पूरा एक माह रही और इस दौरान वो ख़ुद को बुझा बुझा सा और बहुत दुखी पोस्ट करती रही। हमाद उसके लिए बहुत हसास था। वो उसे रोज़ ही बाहर ले जाता था ताकि उसका मूड फ्रेश हो। जमीला दाऊद भी उसकी बहुत फ़िक्र करती थी। आज़म शिराज़ी की तो वो वैसे भी बहुत लाडली थी। जाने से दो रोज़ पहले उसने आज़म शिराज़ी से बात करने का फ़ैसला कर लिया था। उस दिन जमीला दाऊद और हारून शिराज़ी किसी दावत पर गए हुए थे। हमाद भी घर पर नहीं था। ये अच्छा मौका था, वो इत्मीनान से उनसे सब कह सकती थी। उस वक्त वो अपने ऑफिस रूम में बैठे कुछ फाइलें देख रहे थे जब वो दस्तक देकर उनके कमरे में आई। कुछ देर तक उनके सामने बैठकर ख़ुद पर एक दुख और कर्ब की सी कैफियत तारी किए रही। यूँ ज़ाहिर करती रही जैसे उनसे बात करने में दुश्वारी हो रही हो। फिर उसने यूँ ज़ाहिर किया जैसे उनके हिम्मत दिलाने पर उसे कुछ हौसला आ गया हो। उसने खुलकर बता दिया कि वो हमाद शिराज़ी के साथ अपने इस रिश्ते पर राज़ी नहीं है। वो किसी और से मोहब्बत करती है और उसी से शादी करना चाहती है। आज़म शिराज़ी कुछ देर तक उसे साकित निगाहों से देखते रह गए। उन्हें उस लड़की की जुर्रत पर हैरत हुई। वो अपने माँ बाप से कुछ कहने के बजाय उनसे बात कर रही थी। आज़म शिराज़ी ख़ानदान के बड़े थे। हमाद के साथ उसके रिश्ते का फ़ैसला उनका था, वो उनकी ही पसंद थी। राहिम आफाक भी उनका ही आदमी था। वो इसी तरह ही अपनी बेइज्जती का बदला ले सकती थी। ऑफिस रूम के दरवाजे के उस पार दस्तक देता हमाद अपनी जगह थम गया था। उसका ये एतराफ़ उसके हवासों पर बिजली बनकर गिरा था। वो उसकी बचपन की दोस्ती, दोनों साथ पले बड़े थे। वो उसके लिए बहुत अहम थी। वो उससे मोहब्बत करता था और दादा के उस फैसले को उसने दिल से कबूल किया था। कौन है वो? ज़ब्त करके उन्होंने तहम्मुल से वही सवाल पूछा था जो सवाल वो चाहती थी उससे पूछा जाए। राहिम आफाक एक जाना पहचाना नाम था। वो उसके ज़रिए उस लड़के तक पहुंच सकते थे। वो अपने ख़ानदान की औरतों के साथ अफेयर चलाने वालों का हशर बिगाड़ सकते थे। उसे कोई आम सा बदला, कोई आम सी सज़ा नहीं चाहिए थी। अब वो तफसीलात में जा रही थी। गुज़िश्ता एक साल से वो राहिम के भाई फ़ारिस वजदान के साथ राब्ते में थी। वो उससे मोहब्बत करता था, उससे शादी भी करना चाहता था। अलीज़े शिराज़ी उस इजाज़त के लिए आई थी। मेरी खुशी और रज़ा भी इसी में है। मैं उसके साथ ही शादी करना चाहती हूँ।
आज़म शराजी शदीद सदमे में बैठे थे। दरवाजे के उस पार हमाद भी पत्थर हुआ खड़ा था। तुम्हें अंदाज़ा भी है तुम क्या कह रही हो? वो गुस्से के आलम में महज इतना ही कह सके। मैं जानती हूँ आपका फ़ैसला हम सब के लिए मुकदम है, मुझे आपकी इज़्ज़त का भी एहतराम है, पर बाबा, ये मेरे दिल का मामला है। हम दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, शादी करना चाहते हैं। मैं मैं उससे बहुत मोहब्बत करने लगी और उसके बगैर जीने का तसव्वुर भी नहीं कर सकती। अगर आप एक बार उससे मिलने, अगर अलीज़े उन्होंने एकदम से हाथ उठाकर उसे मज़ीद कुछ भी कहने से रोक दिया था। शायद वो लड़की होश में नहीं थी, उसे पता नहीं था वो क्या कह रही थी। उन्हें उसकी ये कोई शरारत, कोई मजाक लगा, वो ऐसी ही थी, इतना तो वो उसे जानते थे। मगर जिस तरह रो रो कर वो उनसे अपनी मोहब्बत की भीख मांग रही थी, वक्त जैसे थम सा गया था। फारिस वजदान, हाल ही में वो लड़का अठारह बरस का हुआ था और उसने अभी से ये खेल शुरू कर दिया। उनका चेहरा सुर्ख हुआ, पेशानी की रगें उभर आई थी, उनकी आंखों में गज़ब का समंदर ठाटे मारा था। अलीज़े का ख्याल था शायद वो उस लड़के से मुतल्लिक उससे मज़ीद सवाल पूछेंगे, मगर वो कुछ भी पूछ नहीं रहे थे। ज़ब्त करते हुए उन्होंने दरवाजे की तरफ इशारा किया। वो चाहते थे अलीज़े वहाँ से उठ जाए। आज तो जो तुमने कह दिया सो कह दिया, आइंदा ऐसी कोई भी बात करने की जुर्रत मत करना। मैं समझूंगा तुमने मुझसे ऐसी कोई बात नहीं की। दिसंबर में तुम्हारी और हमाद की मंगनी है, उन्होंने हतमी लहजे में कह दिया। उनकी नज़रों से बचकर उसने एक जांचती हुई निगाह उन पर डाली, अंदाज़ा लगाने की एक कोशिश की कि वो फारिस नामी उस लड़के के साथ क्या कर सकते थे। फिर उसी मासूमियत और दुख भरे तासुरात के साथ आंसू साफ करती उठकर चली गई। हमाद अपने कमरे में बंद हो गया। फारिस वजदान, उसका दिमाग जैसे फटने को था। उसके अंदर बाहर आग सी जल उठी थी। जिस लड़की से वो मोहब्बत करता था, जिसे अपना साथी बनाना चाहता था, उसी कज़न के साथ फारिस वजदान ने अफेयर चला दिया था। आज वही अलीज़े उसके दादा के सामने बिला खौफ व ख़तर उसी मोहब्बत के लिए रो रही थी। फारिस वजदान तो पाकिस्तान में था, लंदन में क्या कर रहा था? उसके दादा ने अभी तक उसे अपनी कफालत में रखा हुआ था। हो क्या रहा था आखिर? उसके अंदर का गुस्सा था कि किसी तौर कम ही नहीं हो रहा था। हैदर ने उसे फ़ोन किया था। आज़म शिराज़ी लंदन आए हुए थे और कुछ ही देर में बगोनिया हाउस पहुंचने वाले थे। इस तरह अचानक खैरियत है? लॉलीपॉप मुंह में डाले अरहम दीवार पर पेंट कर रहा था। उसने हैरान होकर पूछा। मालूम नहीं, पर बहुत गुस्से में है। दीवार पर पेंट ब्रश फेरते उसका हाथ रुक गया। उसने मोबाइल रख दिया, दस्ताने उतार दिए, पेंट पेंट की के लिए मुख्तस किया गया लिबास भी। दरवाजे पर घंटी बजी तो उसने फ़ौरन खोल दिया। सामने ही आज़म शिराज़ी खड़े थे। उनके तासुरात कुछ अच्छे न थे। फारिस सीढ़ियाँ उतर कर नीचे आ रहा था। आज़म शिराज़ी पर नज़र पड़ते ही वो ठटक कर रुक गया। राहिम को अपने रास्ते से हटाते हुए उन्होंने आगे बढ़कर उसके गाल पर पूरी कुव्वत से थप्पड़ जड़ दिया था। राहिम अपनी जगह थम गया। फारिस ने गाल पर हाथ रखे उनकी तरफ दुख से देखा। पूरे चार साल बाद होने वाली मुलाकात का आगाज़ एक थप्पड़ से हुआ था। आज़म शिराज़ी के तासुरात पथरीले हो रहे थे। आंखों में खून उतरा हुआ था। उनका बस नहीं चल रहा था वो उसकी जान निकालें।
जानता था, जो गंदा खून तुम्हारी रगों में दौड़ रहा है, वो एक ना एक दिन अपना असर ज़रूर दिखाएगा। कहर भरे लहजे में नफरत और हकारत के साथ उन्होंने कहा था, बारोब आवाज़ में चिंगाड़ थी। फारिस मतोहर सा अपनी जगह पत्थर हुआ खड़ा था। नकब लगाने मिला भी तो हमारा ख़ानदान। चाले चलने में तुम्हारी माँ से ज़्यादा तेज़ और शातिर दिमाग और किसी का नहीं था। उसे गरेबान से पकड़कर दबोच लिया। क्या समझ रहे थे अलीज़े को फंसाकर उसे मुतनफ़िर करके तुम इस ख़ानदान का हिस्सा बन जाओगे और मैं ऐसा होने दूंगा? औकात क्या है तुम्हारी? अलीज़े से शादी करोगे? हमाद की फियांसी से? तुमने ऐसा सोचा भी कैसे? वो किसी शेर की तरह धाड़े थे। फारिस वजदान साकित निगाहों से अपने दादा को देख रहा था। आंखों में वहशत ठहरी थी, आग का नज़ारा था, दुख की लहर थी। बेयकीनी का तासुर कहीं नहीं था। दुख उनके रवैये और शायद थप्पड़ का भी नहीं था। सदमा उस इल्ज़ाम का था जो उस पर लगा था। सालों बाद भी उन्हें उसमें उसकी माँ का ही किरदार नज़र आया। वो उनकी दौलत को हथियाना चाहता है, उनकी नेकनामी को डुबोना चाहता है, उनके पोते की खुशियाँ छीनना चाहता है। उन्होंने एक झटके से पीछे धकेलते हुए उसे छोड़ दिया था। मुझे पता था मैं एक सांप को दूध पिला रहा हूँ। मुझे पता था तुम एक दिन ज़रूर अपनी असलियत दिखाओगे। कितना यकीन था उनके लहजे में, कितना वज़न था आवाज़ और लफ्ज़ों में। चाहिए तो ये था कि जब तुम्हारा एक्सीडेंट हुआ था तो मैं तुम्हें वहीं मरने के लिए छोड़ देता। शदीद गुस्से में नफ़रत से वो कुछ कहते जा जा रहे थे। आरज़ू जहांगीर का बेटा इस काबिल नहीं था कि उसके साथ कोई अच्छाई की जाती। वो अपनी जगह सांस रोके खड़ा था। निगाहें आज़म शिराज़ी के चेहरे पर जमी हुई थी। आइंदा, उन्होंने उंगली उठाकर धमकी दी, आइंदा अगर मेरे ख़ानदान के आसपास भटकने की भी कोशिश की तो जान निकाल लूँगा तुम्हारी। वो उस पर धाड़े, आवाज़ बुलंद थी। पिंजरे में हैरी सहम गया था। मैंने तुम्हें उस पर नज़र रखने का कहा था, ये अलीज़े से मिलता है, तुमने ये बात कभी रिपोर्ट नहीं की। फिर वो पलट कर राहिम पर बरस पड़े। सर, ऐसा कुछ नहीं है। राहिम होश में आते ही आगे बढ़ा। बस बहुत हुआ राहिम, तुमने मुझे बहुत मायूस किया है। वो कुछ कहने की कोशिश कर रहा था मगर आज़म शिराज़ी ने एक नहीं सुनी थी। वो उसी वक्त वहाँ से चले गए। फारिस अपनी जगह मुर्दा सा खड़ा था। शिराज़ी ख़ानदान की एक लड़की ने उसके इनकार का बदला उससे लिया था और क्या गज़ब का बदला लिया था। आज़म शिराज़ी राहिम आफाक से सख्त नाराज़ थे। वो किसी तौर भी उससे मिलना नहीं चाहते थे। हैदर से बात करके वो पहले उनके अपार्टमेंट और अगली सुबह उनके ऑफिस चला आया था। उसने उनके सामने अपना लैपटॉप खोल कर रख दिया। बगोनिया हाउस में दो कैमरे थे। एक कैमरा बैरूनी अहाते को कवर करता था, दूसरा कैमरा लाउंज के एरिया, सीढ़ियों और किचन को कवर करता था। गुज़िश्ता दो माह में रिकॉर्ड की गई मुख्तलिफ अयाम की वीडियोस थी, खसूसन उन दिनों की जब अलीज़े वहाँ आती रही थी। घर के अंदर की किसी एक वीडियो में भी फारिस सुल्तान उससे मुखातिब होता हुआ नज़र नहीं आया था। वो उसके करीब तक नहीं खड़ा था। टेबल पर एक बार एल्बम पर बात हो रही थी तो तब भी वो चुपचाप और कदरे फासले पर खिंचा खिंचा सा बैठा था।
हाँ, अलबत्ता बात बेबात अलीज़े ज़रूर उससे मुखातिब होती नज़र आ रही थी। वो उसका रास्ता भी रोक लेती, हंसते मुस्कुराते कुछ ना कुछ कहने की कोशिश भी करती, आइसक्रीम, चॉकलेट या बिस्कुट्स ऑफ़र करती हुई। हर बार वो बस एक नज़र उस पर डालता, वहाँ से उठ जाता, उसके रास्ते से हट जाता। बैरूनी अहाते में महज चंद एक बार ही दोनों का सामना हुआ होगा। और फारिस का रवैया हर जगह एक सा था, सर्द, मोहतात, नज़रअंदाज करता हुआ। लॉन में तस्वीरें लेने पर कैमरा तोड़ने का वो मंजर भी महफूज था। दोनों की उस पर तल्ख कलामी भी हुई थी। आज़म शिराज़ी लब भींचे खामोशी से स्क्रीन पर देखते जा रहे थे। एक वीडियो ख़त्म होती थी तो दूसरी चलने लगती, दूसरी ख़त्म होती तो फिर तीसरी, और सबसे आखिरी वीडियो एक माह पहले की थी। उस रात जो हुआ था वो उनके सामने था। अलीज़े जिससे मोहब्बत और शादी का दावा कर रही थी, उसने बहुत नफ़रत से धुतकार कर उसे घर से बाहर निकाला था। कुछ भी करने से पहले अगर आप मुझसे बात कर लेते तो मैं आपको सब बता देता, बल्कि वीडियोस भी दिखा देता, राहिम बहुत ज़ब्त से कह रहा था। फारिस यूनिवर्सिटी से सीधा घर आता है। आज तक उसके हवाले से मुझे कभी भी कहीं से भी शिकायत नहीं मिली। कैसी नेचर और करेक्टर का है मुझसे बेहतर और कोई नहीं जान सकता। आप हमारे पड़ोस में किसी से भी पूछ सकते हैं। मैं हैदर को हर रिपोर्ट देता हूँ। जब अलीज़े उसके लिए कभी बगोनिया हाउस आई ही नहीं तो मैं ये बात कैसे मेंशन कर सकता था? अलीज़े फ़ोटोग्राफी के लिए आती रही है। फारिस का उसमें ना कोई दखल था और ना ही वो कभी उसके साथ फ्री हुआ। सांस लेने को उसने एक लम्हे का तवक्कुफ़ लिया। उसका काम ख़त्म हो गया, वो फिर भी आती रही। फिर मैंने उसे खुद ही मना कर दिया। वो उस पर बहुत गुस्सा हुई कि मेरी ये जुर्रत कि मैं उसे घर में आने से मना करूं जो आपका है। क्या मैं अंधा हूँ? क्या मैं अलीज़े के किसी भी अमल से ये नहीं समझ सकता था कि वो किस तरह की पहल कर रही थी? उसके तासुरात से लग रहा था उसे आज़म शिराज़ी के रद्द-अमल से शदीद इख्तलाफ था। इस पूरी सिचुएशन पर गुस्सा था। वो बहुत ज़ब्त और तहम्मुल से बात कर रहा था, मगर उसकी आंखें। आज़म शिराज़ी पहली बार चुप थे। जिस हाथ से उन्होंने फारिस को थप्पड़ मारा था वो हाथ सख्ती से बंद हुआ था। और आप क्या कह रहे थे, एक साल तक अफेयर? दो महीने भी नहीं हुए मोहतरमा को बोगोनिया हाउस का चक्कर लगाते हुए। कहकर लैपटॉप बंद कर दिया। राहिम आफाक ने अलीज़े की असलियत उनके सामने खोल कर रख दी थी। उनके ऑफिस में सुकूत छा गया था। फारिस ने घर छोड़ दिया है। मैं उसे हर जगह ढूंढ चुका हूँ मगर वो मुझे नहीं मिला। उसके क्लास फेलोज भी उसके बारे में नहीं जानते। उसने रुककर पेशानी मसली, बालों में हाथ फेरा। आपने ये जिम्मेदारी मुझ पर डाली थी। आपको पहले मुझसे बात करनी चाहिए थी। आपको अलीज़े के बारे में सवाल मुझसे करना चाहिए था। वो कहकर चला गया था। आज़म शिराज़ी अपनी जगह बैठे रह गए थे। ज़ब्त जितना और जिस कदर था उसकी हद ख़त्म हो गई। एसाब शल और हवास मफलूज हो गए। गुस्से और इंतकाम की आग में जलते उसने सब तहस नहस करने का इरादा कर लिया। जिस तबाही को वो सिर्फ अपनी सोच तक महदूद रखता था उस तबाही को हकीकत में लाने का फ़ैसला कर लिया।
आज़म शिराज़ी को आरज़ू से ख़तरा था। वो उसे उसकी पहुँच से दूर रखे हुए थे। उसने सोच लिया वो उनसे मिलकर रहेगा हर सूरत, हर हाल में। एक ज़िद सी होगी कि अब उसे हर वो काम करना है जिससे रोका गया है, हर वो हद क्रॉस करनी है जिसका पाबंद किया गया है। शाम छः बजे की ट्रेन पकड़कर वो एडनबर्ग रवाना हो गया था। उसके पास एक मुकम्मल एड्रेस था, चैरिटी फैशन वीक का शेड्यूल भी, जिसमें आरज़ू जहांगीर अगले हफ्ते शिरकत करने वाली थी। वो एक सेलिब्रिटी थी, उसकी हर खबर फैशन मैगजीन और अखबारात की जीनत बनती थी। आजकल वो अपने शोहर के साथ एडनबर्ग में मुकीम थी। उसे जहाँ जाना पड़ेगा वो जाएगा, जिससे बात करना पड़ी वो करेगा। उसने सोचा वो जंगल में आग की तरह ये खबर हर जगह फैला देगा कि वो आरज़ू जहांगीर और हारून शिराज़ी का बेटा है। वो अपने अंदर जलते हुए उस अलाव में हर एक को गिराने वाला था। सब राख होंगे, सब बर्बाद होंगे। स्याह जीन्स पर आसमानी रंग का स्वेटर, उस पर स्याह रंग का कोट ज़ेब तन किए वो रेलगाड़ी में खिड़की के साथ सर टिकाए तारीकी में रोशन लकीरों को देखता जा रहा था। उसने घर छोड़ दिया था। ये पहला मरहला था, पहली कोशिश थी, पहला कदम था। आगे सब तारीक और अंदोहनाक था। उसका दिमाग खाली हो रहा था। उसे अपने फैसले की भी ठीक से समझ नहीं आ रही थी, वो क्या चाह रहे हैं उसकी भी नहीं। मुझे पता है मैं एक सांप को दूध पिला रहा हूँ, मुझे पता था तुम एक दिन ज़रूर अपनी असलियत दिखाओगे। उनकी नफ़रत की तपिश वजूद को झुलसाने लगी, वजूद अंगारों की मानिंद सुलगने लगा। ये आखिरी कोशिश। वहशतनाक ख्यालात के हजूम में बेबस होते हुए उसने अपना सर थाम लिया। उसने सुबह से कुछ नहीं खाया था, भूख का एहसास फिर भी नहीं हो रहा था। उजरत में घर छोड़ा था, पैसे वो साथ नहीं लाया था, जाने का किराया था, वापसी के लिए कोई रकम ना थी, शायद उसे आना भी ना पड़े। उसने सोचा और सोच कर आंखें बंद कर ली। लम्हों को गिनते, सानियों में उलझते, कभी खिड़की से बाहर और कभी अंदर देखते उसने सारी रात आंखों में गुजार दी। शाम बारह बजे वो एडनबर्ग पहुंच गया। वहां से मतलूबा एड्रेस तक उसे पैदल चलकर जाना पड़ा। वो फ़ोन पर अपनी यूनी फेलो से मुसलसल राब्ते में था, जिसने अपने कज़न की मदद से उसे तमाम मालूमात पहुंचाई थी। मुझे नहीं लगता वो तुम्हें अंदर जाने देंगे, बहुत सख्त सिक्योरिटी होगी, प्रेस को भी जाने की इजाज़त नहीं। उसे आखिरी मैसेज मौसूल हुआ, जिसे पढ़कर उसने मोबाइल जेब में डाल लिया। रात की तारीकी में आरज़ू जहांगीर का शीशों से बना आलीशान घर रोशनियों में नहाया हुआ नजर आ रहा था। लेट नाइट पार्टी चल रही। वो आहनी ग्रिल से अंदर का मंजर बआसानी देख सकता था। कई मशहूर और कारोबारी शख्सियात को मदऊ किया गया था। मुख्तलिफ कौमियत के लोग उसे नज़र आ रहे थे। सरसब्ज़ लॉन में कुर्सियों और मेज़ों के अतराफ़ में मुलाजिम ट्रे उठाए मशरूब पेश करते घूम रहे थे। दूर कहीं पियानो बज रहा था। बहुत से लोग अभी भी आ रहे थे। उनके लिए दरवाजे खोलकर उन्हें अंदर जाने दिया जा रहा था। वो जहाँ था वहीं खड़ा था। बैरूनी गेट तक जाने की, अपना तारुफ करवाने और आरज़ू जहांगीर का नाम लेने की उसमें हिम्मत नहीं रही थी। उसे एकदम से एहसास हुआ किसी और से पहले उसने खुद को ही मुसीबत से दो चार कर लिया है।
वो सड़क के उस पार खड़ा था, हिम्मत मुज्तमा करते आगे बढ़ा। एक तरफ आज़म शिराज़ी थे, दूसरी तरफ आरज़ू जहांगीर थी। उसे अब उन दोनों को ही तबाह करना था। आरज़ू जहांगीर का शोहर फ़ारूक हबीब गालबन वही आज़म शिराज़ी के कारोबारी हरीफ थे। एक ऊंची पहुंच और असर रसूख रखने वाले इंसान तक ये बात पहुंचाकर वो उनकी ज़िंदगी में भौंचाल ला सकता है। किसी कदर कोशिश से वो गेट तक पहुंच गया। उसके पास दावतनामा नहीं था। गार्ड्स किसी सूरत उसे अंदर जाने नहीं दे सकते थे। बाकी सिर्फ एक तारुफ ही बचता था और उस तारुफ को अपने लबों पर लाते उसका दिल कटने लगा, ज़ब्त मिटने लगा। वो क्या कर रहा है, क्यों कर रहा है? मैं आरज़ू जहांगीर से मिलने आया हूँ। अपने आप से लड़ते सर उठाकर कहा, गालबन उसे उसका कोई मदाह समझकर हटाने की सही की जाने लगी। मैं उसका बेटा हूँ, मुझे उससे बात करनी है। अपना आप छुड़ाते हुए चीख कर कहा तो वो दोनों कुछ बेयकीनी से एक दूसरे की शक्ल देखने लगे। उसने बात ही कुछ ऐसी कर दी थी। स्याह फाम शख्स ने दूसरे को इशारा किया तो वो अंदर चला गया, जबकि दूसरा शख्स उसे वहाँ पर रोके खड़ा रहा। दस से पंद्रह मिनट के बाद दूसरा आदमी वापस आया। सॉरी, वो इस वक्त मसरूफ़ है, किसी से नहीं मिल सकती। जवाब दिया गया। वो किसी नहीं, उनका बेटा था। आवाज़ बाज़गश्त बनकर उसके अंदर गूंजी, छनाके से अंदर कुछ टूटा। आरज़ू जहांगीर से उसे कोई उम्मीद, खुशगुमानी नहीं थी, फिर भी दुख पहुंचा। आंखों में नमी के साथ ही एकदम से सुर्खी फैली। कुछ पिछले कुछ महीनों से आरज़ू हारून से मिलने की कोशिश कर रही है। तुम्हारा क्या ख्याल है, किस लिए? उसे अब क्या चाहिए? उसने बामुश्किल सांस लेते हाथ उठाया और रुक गया। मुझसे मिलने आएगी तो मैं तुम्हारा डेथ सर्टिफिकेट उसे दिखा दूंगा। कब्र पर जाना चाहेगी तो वो भी तैयार है। गहरी सांस लेकर वो पीछे हटा, दाएं जानिब कदम उठाता गया, दूर होता गया। तुम्हारा क्या ख्याल है, उस दिन हारून से तलाक लेने के लिए उसने हारून से तलाक लेने के लिए मुझसे कितने पैसे लिए होंगे? वो यहाँ करने क्या आया है? अपने अंदर के शोर से जिच होकर तंग आकर खुद को झिंझोड़ डाला। आरज़ू जहांगीर, आज़म शिराज़ी। जब से सुर्ख पड़ता चेहरा, इश्तियाल में आता वजूद। तुमने उसके बेटे को देखा है? किसके बेटे को? आरज़ू जहांगीर के बेटे को। कदमों की हरकत थम की झटके से रुक गया। गर्दन मोड़ कर देखा, गाड़ी पार करके दो लड़कियां बाहर निकली थी। दोनों का रुख सामने बैरूनी गेट की तरफ था। मैंने सुना तो था बेटा पैदा हुआ है। आरज़ू जहांगीर इस बारे में कोई बात नहीं करती, मीडिया पर भी नहीं, नाम भी नहीं बताया, खबर भी नहीं दी। सुना है उसके शोहर को ये सब पसंद नहीं, इसलिए वो अपनी प्राइवेट लाइफ बिल्कुल प्राइवेट रखना चाहती है। तुमने उसके बेटे को कहाँ देखा? आवाज़ें मध्यम होगी। उसका जहन माउफ था, आंखों में भी यकीनी ठहरी थी। अंगारों जैसी तपिश वजूद में उतरने लगी। अकब में स्याह गाड़ी के ब्रेक एकदम से चिड़चिड़ाए। ड्राइविंग सीट पर राहिम बैठा था, पैसेंजर सीट से हैदर बाहर निकला। दो साथी और भी थे आज़म शिराज़ी के कारिंदे, जिन्हें कब्र तक पीछा करने का हुक्म था। उसका गुस्सा एकदम से उत कर आया। Let go of me, मुझे छोड़ दो। उसे ज़बरदस्ती खींच खांच कर उसकी हद दर्जा मुज़ाहमत और एहतजाज को किसी सूरत खाते में ना लाते अपने साथ ले गए थे।